देश के परती बिरोध है, आपके समय में डिफेंस में इंपोर्ट जादा था, अब हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, आपके समय में एक्सपोर्ट था केवल 19 लाग करोर का, अभी 75 लाग करोर से उपर का एक्सपोर्ट हुआ है, उसी लाग करोर तक जाने वाला है लेकिन क्योंकि उनके अकल और दिमाग में को पूरी तरह से नकाल अत्मत्ता और निगेटिविटी भरी लिए इसलिए जाहें वो किसी भी पोस्ट पे जाएंगे तब भी जो है वो इसी तरह के बींग बाजी करेंगे लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहूल गांधी इन तिनों अमेरिका की यातरा पर हैं रविवार कोडेल असेस्थित यूनिवर्स्टी आफ टेकसास में राहूल ने सब को देवता की परिभाशा समझाओ बस अब उनकी इसी परिभाशा ने एक नया बवाल खड़ा कर दिया राहूल ने कहा कि देवता का मतलब ऐसा व्यक्ति जिसके आंतरिक भावनाय ठीक बैसी ही है जैसे उसके बाहरी विचार यानि वह पूरी तरह से पारदर्शी है अगर कोई व्यक्ति मुझे वह सब कुछ पताता है जो वह मानता है या सोचता है और उसे खुले तोर पर जाहिर करता है तो यही देवता की परिभाशा है इसका मतलब भगवान नहीं है राहूल ने कहा कि हमारी राजनीती के बारे में दिलचस्प बात यह है कि आप अपने विचारों को कैसे दबाते हैं और दूसरे लोगों के डर और महत्वा कांख्शाओं का निरिक्षर कैसे करते हैं। राहुल ने भगवान राम से लेकर भगवान शिफ्तक का जिक्र किया और भारती राजनिती के बारे में अपने विचार सामने रखे। खैर राहुल के बयान पर अब बीजेपी ने उन्हें आड़े हाथो ले लिया है। बीजेपी का कहना है कि राहुल गांधी को विदेशी धर्ती पर भारत का अपमान करने की आदत पड़ चुकी है। आपके समय में डिफेंस में इंपोर्ट जादा था। अब हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। आपके समय में एक्सपोर्ट था केवल उनीस लाग करोर का। अभी पच्छतर लाग करोर से उपर का एक्सपोर्ट हुआ है असी लाग करोर तक। इस वक्त जो है वो एक constitutional post पे हैं और इस constitutional post पे जब व्यक्ति होता है तो देश की अपेक्षा होती है समाज की अपेक्षा होती है और पूरी दुनिया की भी अपेक्षा होती है कि unguided dean की जगां guided dignity का demonstration करें परदरशन करें लेकिन क्योंकि उनके अकल उनके दिमाग में तो जो ह इसलिए चाहे वो किसी भी post पे जाएंगे तब भी जो है वो इसी तरह के dean बाजी करेंगे इस तरह के भ्रम और भै का माहौल पैदा करने की कोशिश करेंगे और देश को बदनाम करने की कोशिश करेंगे इसलिए क्योंकि कुछ लोगों के गलत फैमी है कि जै काफ़ाल master of none और जब प्रोफेसर अगर उनके इस तरह के हो प्राम्टर प्रोफेसर तो वो इसी तरह की भाशा बोलते हैं और केवल किसी के स्क्रिप्ट दिये जाने पर बोलने से थोड़ी ना पूरे सत्य जो है या तत्त्य लोगों के सामने जाएंगे वो तो विदेश में जाकर तो व महां से मदद भी मांगते हैं कि मोदी जी की सरकार कैसे हटाई जा सकती और इस पर यॉर्प और अमेरिका क्या करें तो उनका जो विदेश में यात्रा जो होती है और क्या वो बोलते हैं उस पर हमेशा बहुत गंभीर सवाल उठी जाते हैं